नमो बुद्धाय, jay bhim, जय भारत। मित्रों, अठारह की क्रांति या उठाव होने के पीछे कई रीजन थे, लेकिन अठारह का उठाव की तारीख तय की गई थी। 31 मई अठारह इस दिन एक साथ देश के सभी छावनियों में या फिर पूरे देश में भारतीय सैनिक अंग्रेजों के खिलाफ बगावत करने वाले थे, लेकिन बीच में ही मंगल पांडे ने रायता फैलाया और पूरे प्लान का सत्यानाश कर दिया। नाम में पांडे होगा तो जाहिर है वो ब्राह्मण ही था और उस वक्त वर्ण व्यवस्था तो चरम सीमा पर थी। हम दलितों को उस समय किस तरह से ट्रीट किया जाता था। इन अंग्रेजों ने हमारे देश को गुलाम बनाकर रखा था और इस देश में रहने वाले इन मनुवादी लोगों ने दलितों को, इन्हें अंग्रेजों की गुलामी से मुक्त होकर हमें गुलाम बनाकर इस देश पर राज करना था। ऐसा ही तो इस मंगल पांडे की हरकत से प्रतीत होता है। अब आप कहोगे कि वो कैसे, तो वो इस तरह। कुछ इतिहासकारों का कहना है पूरे देश में 31 मई अठारह सौ सत्तावन के दिन कई संस्थानों और इंग्रज सेना में काम कर रहे सैनिक इस दिन बगावत करने वाले थे, लेकिन मंगल पांडे ने इससे पहले ही 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को रविवार की शांति को भंग कर दिया। मंगल पांडे के बगावती तेवर की वजह थी अंग्रेज सेना में इनफील्ड पी फिफ्टी थ्री राइफलों में इस्तेमाल की जाने वाली गोलियां। अठारह सौ छप्पन से पहले भारतीय सिपाही ब्राउन फिज नाम की बंदूक का इस्तेमाल करते थे। अठारह सौ छप्पन में भारतीय सैनिकों के इस्तेमाल के लिए एक नई बंदूक लाई गई, लेकिन इस बंदूक को लोड करने से पहले कारतूस को दांत से काटना पड़ता था। भारतीय सिपाहियों के बीच ये अफवाह फैल गई कि इन राइफलों में इस्तेमाल किए जाने वाले कारतूसों में गाय और सुअर की चर्बी का इस्तेमाल किया गया है। सिपाहियों का कहना था कि इससे उनकी धार्मिक भावनाएं आहत होती है, लेकिन यह बात मंगल पांडे को कैसे पता चली कि बंदूक की कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई है। तो लेफ्टिनेंट जे ए राइट ने मंगल पांडे के मुकदमे में गवाही देते हुए इसका जिक्र किया था। मंगल पांडे जिस छावनी में था उस छावनी के सैनिकों को पानी पीने के लिए एक हौद था और उस हौद पर पानी पीने के लिए एक गिलास रखा था जिससे सभी सैनिक पानी पीते थे। मंगल पांडे और उसका सहयोगी सैनिक पानी पीने वहां पर गए। तभी एक अस्पृश्य सैनिक उस हौद से पानी निकालकर पी रहा था और ये मंगल पांडे ने देख लिया था। तो मंगल पांडे ने इस अस्पृश्य सैनिक को कहा, तुम अछूत हो, तूने इस पानी को छूकर हमारा हौद अपवित्र किया है और इसके लिए हम तुम्हारे खिलाफ एक्शन लेंगे। तभी उस अस्पृश्य सैनिक ने कहा, तुम क्या धर्म की बात कर रहे हो, तुम्हारा धर्म तो कब का अपवित्र किया है तुम लोगों ने। तुम जिस बंदूक को चलाते हो उस बंदूक का कारतूस गाय और सुअर की चर्बी से बना है और बंदूक लोड करने के लिए उस कारतूस को मुंह से तोड़ना पड़ता है। और तभी ये बात मंगल पांडे को खटकी और उसने उस सैन्य प्रमुख मेजर ह्यूसेन की हत्या कर दी।
और 31 मई अठारह सौ सत्तावन को होने वाली बगावत की शुरुआत 29 मार्च को हुई और अंग्रेजों ने धो धो कर सभी भारतीय सैनिकों को मौत के घाट उतारा। तो इस तरह मंगल पांडे की मूर्खता की वजह से अठारह सौ सत्तावन का उठाव फेल हो गया था। 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दी गई थी। मित्रों, आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। ज्वाइन बटन और थैंक्स बटन के जरिए आप इस चैनल के सदस्य बन सकते हैं। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत।